राहुल द्रविड़ ने बतौर हेड कोच अपने शुरुआती एक साल में भारत के सात अलग अलग कप्तानों के साथ काम किया था। यह भारतीय क्रिकेट टीम की कोई सोची समझी रणनीति नहीं थी, जबकि उस वक्त टीम बदलाव के दौर से गुजर रही थी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने वाला था और हर सीरीज में एक अलग खिलाड़ी को एक अलग रोल दिया जाता था। ऋतुराज गायकवाड़ से लेकर हार्दिक पंड्या तक ऐसे सात अलग अलग खिलाड़ियों ने टीम की कप्तानी की थी। अब 2024 में आधा साल गुजर चुका है और टीम के नए हेड कोच बन गए हैं गौतम गंभीर। और गौतम गंभीर के साथ भी नित्यानंद कुछ इसी तरीके की सिचुएशन आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर एक बार फिर से टीम बदलाव के दौर से गुजर रही है। विराट कोहली, रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा ने संन्यास ले लिया टी ट्वेंटी फॉर्मेट से और गौतम गंभीर का जो नया असाइनमेंट है, पहला असाइनमेंट है, वो 26 जुलाई से श्रीलंका में शुरू होने वाला है।
रविंद्र जडेजा।
श्रीलंका के खिलाफ तीन मैचेस की टी ट्वेंटी सीरीज और इतने ही मैच की वनडे श्रृंखला खेली जानी है और अपने पहले असाइनमेंट के लिए गौतम गंभीर कमर कस चुके हैं। भारतीय टीम की घोषणा होने वाली है। चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर के साथ वो मीटिंग करेंगे। किस तरीके की पूरी रणनीति होगी? पहला गौतम गंभीर का ये प्रोजेक्ट है, इस पर उस उनकी दशा दिशा दोनों दोनों तय हो जाएगी। किस तरीके से आप टीम को देख रहे हैं?
देखिए, जो जिम्बाब्वे टीम गई है कमोबेश उसके खिलाड़ी रुकेंगे और जैसा कि रिपोर्ट्स कही जा रही है कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के तमाम बड़े खिलाड़ी थे उसमें आपने बताया ही तीन बड़े नामों को आपने गिनाया कि वो संन्यास ले चुके हैं। कुछ एक खिलाड़ियों को लंबा ब्रेक दिया जाएगा, लेकिन कुछ एक खिलाड़ी जब वापस आएंगे तो जाहिर सी बात है जो मौजूदा टीम है उसमें से कुछ लोगों की छुट्टी होगी।
हटाया जाएगा।
जी बिल्कुल। अगर सबसे इम्पोर्टेंट जो रोल है ओपनिंग में, अगर उसकी आप बात करें तो देखिए शुभमन गिल भी दावेदार हैं।
हम्म हम्म
एक खुद भी उन्होंने जो है स्टांस लिया, दूसरे मैच में उन्होंने खुद ओपनिंग की और तीसरे मैच में और दूसरे मैच में शतकवीर अभिषेक शर्मा वो जो है
बिल्कुल। सिरदर्द बढ़ा दिया अभिषेक शर्मा ने।
शतक जड़ के जो है पहले मैच में तो उन्होंने कुछ नहीं किया, लेकिन दूसरे मैच में शतक जड़ा और उसके बाद माहौल चेंज हो गया।
हम्म
आप देख रहे हैं, हम सभी देख रहे थे कि यशस्वी जायसवाल तो ठीक है, हम मान रहे थे कि ये एक ओपनर होंगे, दूसरे ओपनर कौन होंगे, हम अभी गिन रहे थे कि कौन कौन ऑप्शन है, लेकिन अभिषेक शर्मा ने शतक जड़ा और कह दिया कि ऐसा भैया गिनो नो मैं खुद हूँ।
हम्म हम्म रख लो।
और ये एक शर्मा जी गए, दूसरा शर्मा जी मुझे, शर्मा जी को अगर कोई रिप्लेस कर सकता है तो शर्मा जी, ठीक है।
हाँ।
तो कुछ इस तरह का माहौल बना है। तो देखिए टॉप ऑर्डर में तो आप यही देखेंगे जो प्लेइंग इलेवन के जो कोर खिलाड़ी हैं वो ये रहेंगे और उसके बाद जिसके आप उम्मीद कर रहे हैं कि जितेश शर्मा वापस आ चुके हैं, Riyan Parag को मौका नहीं मिला तीसरे मैच में, तो शायद उनको टीम में भी मौका ना मिले।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन एक जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है वो है रविंद्र जडेजा का रिप्लेसमेंट कौन होगा।
हम्म।
देखिए रविंद्र जडेजा की पोजीशन ऐसी थी, शायद उस तरह से वो खेल नहीं पाए।
यानी कि उस पर रविंद्र जडेजा के, जडेजा के रिप्लेसमेंट में भी आएंगे, लेकिन यानी कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि इंडिया का जो स्क्वाड होगा श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी में, उसमें जितेश शर्मा नहीं होंगे,
जितेश शर्मा नहीं होंगे,
उसमें Riyan Parag भी नहीं होंगे।
Riyan Parag नहीं होंगे।
शिवम दुबे की क्या पोजीशन है, क्योंकि लगातार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वो फेल हुए, ना बैटिंग से चले ना बॉलिंग से चले। जिम्बाब्वे के खिलाफ भी कोई इंपैक्ट नहीं है कि लोग याद रखें कि यार ये वर्ल्ड चैंपियन प्लेयर है जिसने साउथ इंडियन टीम के लिए अच्छा कंट्रीब्यूट किया है। क्या उन्हें आप देख रहे हैं श्रीलंका टूर पर?
एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है। कुछ एक खिलाड़ियों को मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलना चाहूँगा, ठीक है।
हम्म हम्म।
जिन जिन खिलाड़ियों को हार्दिक पंड्या के रिप्लेसमेंट के तौर पर लाया गया, जब जब हार्दिक पंड्या के हाथ में कमान नहीं तब तक हमने देखा कि वो टीम में रहते हुए भी नहीं खेले, और अब जब वो कप्तान होंगे तो शायद उनका चयन भी ना हो।
हम्म। हम्म।
जैसा कि आपने बताया कि फॉर्म अच्छी नहीं थी, तमाम चीज़ें आपने गिनाई, खुद ही गिनाई, तो शिवम दुबे का शायद सिलेक्शन भी ना हो, उनको थोड़ा सा आराम के बहाने थोड़ा सा बाहर बिठाया जाए, क्योंकि वनडे का असाइनमेंट है, रोहित शर्मा को पसंद भी है और टीम इंडिया को दो ज़रूरत भी है पेसर की, तो हो सकता है कि वनडे में खेलें।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन मुझे यहाँ लग रहा है कि उनको बाहर रखा जाएगा, क्योंकि ऑलराउंडर के तौर पर हार्दिक पंड्या खुद रहेंगे, वो हर मैच खेलेंगे।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात है कि श्रीलंका की पिच है, कोई पेस पिच है नहीं, तो वहाँ पर आपको अक्षर पटेल के रूप में, वाशिंगटन सुंदर के रूप में आपको दो एक स्पिन ऑलराउंडर चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद कुलदीप यादव तीसरे होंगे।
हम्म।
तो आप इस तरह से आप देखिए,
यानी कि कुलदीप यादव एक स्पिनर आएंगे जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी थे, उनकी यहां पर एंट्री हो जाएगी। अक्षर पटेल भी इस स्क्वाड में शामिल होंगे, श्रीलंका के खिलाफ उन्हें भी जगह मिल सकती है। तेज गेंदबाजी की अगर बात करें तो जसप्रीत बुमराह को यहां पर शायद आराम दिया जाएगा, क्योंकि लंबे समय से उनका वो खेल भी रहे थे और वर्ल्ड कप के विनर थे। तो जिस तरीके से रोहित शर्मा और विराट कोहली को आराम दिया गया है, तो जसप्रीत बुमराह को भी इस टूर पर आराम दिया जाएगा। तो अर्शदीप सिंह और मोहम्मद सिराज, ये आपके दो और पेस बॉलिंग अटैक होंगे, साथ में खलील अहमद का आ, साथ मिलेगा।
बिल्कुल मुझे भी लग रहा है खलील, हाँ खलील अहमद हैं, आवेश खान हो सकते हैं, लेकिन जो कोर आपके पास होंगे वो दो ही होंगे, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह।
हम्म। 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 और विकेट कीपर्स की बात करें तो ऋषभ पंत वापसी कर रहे हैं,
हाँ ऋषभ पंत, ऋषभ पंत वापसी करेंगे, संजू सैमसन उनके साथ होंगे।
तो ये ऋषभ पंत की वापसी एक बहुत बड़ी चीज होगी, क्योंकि एक्सीडेंट के बाद से ये उनका पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल होगा। उन्होंने आईपीएल में खेला और आईपीएल के बाद में फिर सीधा वो one day world cup, T twenty world cup में जरूर खेला, लेकिन कोई बायलैटरल सीरीज में उस तरीके से वो नहीं आए थे। तो पहली बार उनकी किसी बायलैटरल सीरीज में वापसी होगी। टॉप ऑर्डर के बारे में क्या सोचते हैं ऊपर?
देखिए टॉप ऑर्डर में आपके सामने साफ है कि अगर शुभमन गिल खेलते हैं तो शायद तीसरे नंबर पर खेलेंगे, यशस्वी जायसवाल और मुझे लगता है कि अभिषेक को लेकर आएंगे, हार्दिक पांड्या थोड़ा बिलीव करेंगे क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को देखते हुए वो पहले से ही शुरुआत करेंगे।
हम्म। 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 ठीक है। ठीक है। हम्म।
और गौतम गंभीर की भी नज़र होगी क्योंकि उन्होंने देखा था आईपीएल में जिस विध्वंसक अंदाज में अभिषेक ने बल्लेबाजी की थी वो किसी से छुपा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद शुभमन गिल है और शायद ऋतुराज गायकवाड़ भी उस प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो।
हम्म। तो यानी कि यानी कि चार चार हमारे पास में ओपनिंग के ऑप्शंस होंगे।
ऐसे हाँ ऐसे खिलाड़ी हैं जो ओपनर
शुभमन गिल एक, अभिषेक शर्मा दो, ऋतुराज गायकवाड़ तीन और चौथे
अभिषेक शर्मा, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल,
अब यशस्वी जायसवाल, यशस्वी जायसवाल, तो चार ये। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो सूर्य कुमार यादव,
सूर्य कुमार यादव शायद हो सकता है कि उनको भी ब्रेक दिया जाए, लेकिन अगर खेलते हैं तो वो टीम का हिस्सा होंगे, प्लेइंग इलेवन कम से कम तो खेलेंगे ही।
हम्म। हम्म।
और रिंकू सिंह,
हम्म, रिंकू सिंह फिनिशर, हम्म।
बिल्कुल रिंकू सिंह को आप कैसे बोल सकते हैं, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वो अतिरिक्त प्लेयर के रूप में था, शामिल थे, रिजर्व प्लेयर थे, लेकिन यहाँ पर वो कोर टीम में है तो उनका खेलना बनता है।
हम्म।
हालांकि कह सकते हैं कि आप शुरुआती जिम्बाब्वे मैचों में जो तीन मैच खेले गए उसमें बहुत अच्छी फॉर्म नहीं रही, लेकिन इसके बावजूद मैं उनको उनके सपोर्ट में रहूँगा कि वो खेलें, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बाद आप आएंगे, हार्दिक पांड्या खुद कप्तान रहेंगे और अगर स्पिन ऑलराउंडर आप दो रखते हैं, वॉशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, तो ये रहेंगे। आपके पास तीन तेज गेंदबाज होंगे, या हो सकता है कि इसके इतर अगर तीसरा आपके पास स्पिनर होता है तो कुलदीप यादव होंगे।
हम्म।
युजवेंद्र चहल को मैं यहाँ नहीं देख रहा हूँ, शायद उनको भी आराम दिया जाए, इसकी पूरी उम्मीद है।
हम्म। हम्म।
और इसके बाद आप जैसा कि आपने गिना है, तीन पेसर आपके पास रहेंगे, जस चाहे अर्शदीप हैं, खलील अहमद हैं और मोहम्मद सिराज हैं।
तो सिराज की एंट्री से और तमाम खिलाड़ियों के आने से ये स्क्वाड किस तरीके से नजर आ रहा है आपको वो बता देता हूं। तो श्रीलंका के खिलाफ जो संभावित टीम है जो टी ट्वेंटी सीरीज के लिए चुनी जाएगी उसमें हार्दिक पांड्या कप्तान हो सकते हैं, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, अभिषेक शर्मा चार ओपनर्स, संजू सैमसन और ऋषभ पंत दो विकेट कीपर, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर और कुलदीप यादव। अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर और कुलदीप यादव यानी कि तीन स्पिनर्स, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और खलील अहमद तीन पेसर्स। तो ये संभावित टीम है जो श्रीलंका का दौरा कर सकती है टी ट्वेंटी सीरीज के लिए। आपको क्या लगता है कौन सा खिलाड़ी इसमें होना चाहिए था और किस खिलाड़ी के नाम पर आपकी आपत्ति है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल इस, इस वीडियो में इतना ही। मुझे यानी अंशुल और मेरे साथी नित्यानंद को दीजिए इजाजत। आप सभी देखते रहिए nbt online। शुक्रिया।